Hi guys, I hope you all are doing great. हम लोग बात करें हमारे Daily Current Affairs सेशन की, जो सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल पिनेकल और Frontier IAS पर। आज की तारीख है 23 August 2022। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि नवंबर 2022 में किसकी आत्मकथा बीबी माय स्टोरी का विमोचन किया जाएगा। इसका करेक्ट आंसर था बेंजामिन नेतन्याहू। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि 100% हर घर जल प्रमाणन प्राप्त करने वाला पहला राज्य कौन सा है। इसका करेक्ट आंसर था गोवा। स्टार्ट करेंगे, फर्स्ट क्वेश्चन है, सोफिया बुल्गारिया में आयोजित अंडर 20 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? इसका करेक्ट आंसर है अंतिम पंघाल। डिटेल्स देख लो। तो हरियाणा के पहलवान अंतिम पंघाल सोफिया बुल्गारिया में अंडर 20 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान बन गई हैं। उन्होंने यह उपलब्धि हासिल करने के लिए 53 किलोग्राम वर्ग में कजाकिस्तान की एटलिन शगायेवा को हराया। अंतिम पंघाल हरियाणा के हिसार जिले के भगाना गांव की रहने वाली हैं। सोनम मलिक और प्रियंका ने क्रमशः 62 किलोग्राम और 65 किलोग्राम में स्वर्ण पदक के मुकाबले हारकर रजत पदक जीते। नेक्स्ट देखो, सरकार ने डैश के कौशल विकास को बढ़ावा देने के लिए ग्रामीण उद्यमी परियोजना का दूसरा चरण शुरू किया है। करेक्ट आंसर है आदिवासी युवा यानी ट्राइबल यूथ। डिटेल्स देख लो। तो राष्ट्रीय कौशल विकास निगम एनएसडीसी ने सेवा भारती और युवा विकास सोसाइटी के साथ साझेदारी में आदिवासी समुदाय में कौशल प्रशिक्षण बढ़ाने के लिए ग्रामीण उद्यमी परियोजना के दूसरे चरण की शुरुआत की। ग्रामीण उद्यमी एक अनूठी बहुकौशल परियोजना है जिसे एनएसडीसी द्वारा वित्त पोषित किया गया है, जिसका उद्देश्य मध्य प्रदेश और झारखंड में 450 आदिवासी छात्रों को प्रशिक्षित करना है। यह परियोजना महाराष्ट्र, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, झारखंड और गुजरात में लागू की जा रही है। नेक्स्ट देखो, विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस यानी वर्ल्ड सीनियर सिटीजन्स डे कब मनाया जाता है? इसका करेक्ट आंसर है 21 August. डिटेल्स देख लो। तो विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस हर साल 21 August को मनाया जाता है। इसे संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए में राष्ट्रीय वरिष्ठ नागरिक दिवस के रूप में भी जाना जाता है। यह दिन मानव समाज में बुजुर्ग लोगों के योगदान को उजागर करने और उन्हें सम्मानित करने के इरादे से मनाया जाता है। नेक्स्ट देखो, India's economy from Nehru to Modi a brief history नामक पुस्तक किसने लिखी है? करेक्ट आंसर है पुलप्रे बालकृष्ण। डिटेल्स देख लो। तो India's economy from Nehru to Modi a brief history शीर्षक वाली किताब पुलप्रे बालकृष्ण द्वारा लिखी गई है। पुलप्रे बालकृष्ण अशोक विश्वविद्यालय सोनीपत के अर्थशास्त्र के प्रोफेसर और भारतीय प्रबंधन संस्थान कोझिकोड के वरिष्ठ फेलो हैं। नेक्स्ट देखो, केंद्र सरकार ने किस राज्य के मिथिला मखाना को भौगोलिक संकेत जीआई टैग से सम्मानित किया है? करेक्ट आंसर है बिहार। डिटेल्स देख लो। तो केंद्र सरकार ने मिथिला मखाना को भौगोलिक संकेत जीआई टैग से सम्मानित किया है। मिथिला मखाना या माखन बिहार और नेपाल के मिथिला क्षेत्र में खेती की जाने वाली जलीय मखाने की एक विशेष किस्म है। इसका बोटानिकल नाम है यूरियल फेरॉक्स सेलिस। यह टैग 10 साल की अवधि के लिए वैध है, जिसके बाद इसे नवीनीकृत यानी रिन्यू किया जा सकता है। मखाना मिथिला की तीन प्रतिष्ठित सांस्कृतिक पहचानों में से एक है। पान, माखन और मच्छ यानी मछली मिथिला की तीन प्रतिष्ठित सांस्कृतिक पहचान है। बात करें यहाँ पर बिहार की, तो इसकी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है Mahabodhi temple Bodh Gaya, Nalanda university. Wild life sanctuaries में आता है Udaipur wild life sanctuary, Valmiki tiger reserve, Rajgir wild life sanctuary और कैमूर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। बिहार की कैपिटल है पटना, सीएम है नीतीश कुमार, गवर्नर है फागू चौहान। नेक्स्ट देखो, कांग्रेस नेता सैयद सिब्ते रजी का हाल ही में निधन हो गया। उन्होंने किस राज्य के राज्यपाल के रूप में कार्य किया था? करेक्ट आंसर है दोनों ए और सी यानी झारखंड और असम। डिटेल्स देख लो। तो झारखंड के पूर्व राज्यपाल और कांग्रेस नेता सैयद सिब्ते रजी का 83 वर्ष की आयु में निधन हो गया। झारखंड के अलावा उन्होंने असम के राज्यपाल के रूप में भी कार्य किया। वह कई बार राज्यसभा सदस्य और कांग्रेस से एमएलसी भी रहे। उन्होंने 1969 में अमेठी से युवा कांग्रेस के साथ राजनीति की शुरुआत की। नेक्स्ट देखो, Bill and Melinda Gates Foundation के न्यासी बोर्ड में किस भारतीय को नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर है आशीष धवन। डिटेल्स देख लो। तो भारतीय परोपकारी आशीष धवन को Bill and Melinda Gates Foundation के न्यासी बोर्ड में नियुक्त किया गया है। फाउंडेशन ने अपने न्यासी बोर्ड में दो नए सदस्यों की नियुक्ति की घोषणा की, आशीष धवन और doctor Helen D Gale. Ashish Dhawan Convergence Foundation के संस्थापक और सीईओ हैं और doctor Helen D Gale America के स्पेलमैन कॉलेज के अध्यक्ष हैं। आशीष अशोक विश्वविद्यालय और सेंट्रल स्क्वायर फाउंडेशन के अध्यक्ष भी हैं, जो भारत में बच्चों के लिए शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार के लिए काम कर रहे गैर लाभकारी संगठन है। नेक्स्ट देखो, किस राज्य सरकार ने एक परियोजना शुरू की है जो किसानों को बीज के वितरण के लिए ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी को नियोजित करती है? इसका करेक्ट आंसर है झारखंड। डिटेल्स देख लो।
तो झारखंड सरकार ने कनूठी परियोजना शुरू की है, जो किसानों को बीज वितरण के लिए ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी का उपयोग करवाती है। Global blockchain technology major settlement के सहयोग से शुरू की गई परियोजना का उद्देश्य कृषि क्षेत्र में क्रांति लाना और चोरी को कम करना है। यह परियोजना 18 अगस्त 2022 को कृषि निदेशालय झारखंड द्वारा शुरू की गई थी। बात करें यहाँ पर झारखंड की तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है पंचेत डैम दामोदर, तेनुघाट डैम दामोदर। झारखंड की कैपिटल है रांची, सीएम है हेमंत सोरेन, गवर्नर है रामेश बाइस। नेक्स्ट देखो, मंकी पॉक्स के लिए भारत की पहली स्वदेशी आरटीपीसीआर किट किस कंपनी द्वारा विकसित की गई है? इसका करेक्ट आंसर है ट्रांस एशिया बायोमेडिकल्स। डिटेल्स देख लो। तो ट्रांस एशिया बायोमेडिकल्स द्वारा मंकी पॉक्स रोग के परीक्षण के लिए भारत की पहली स्वदेशी रूप से विकसित आरटीपीसीआर किट विकसित की गई है। किट का अनावरण हाल ही में केंद्र के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार अजय कुमार सूद ने किया। ट्रांस एशिया एरबा मंकी पॉक्स आरटीपीसीआर किट अत्यधिक संवेदनशील यानी हाईली सेंसिटिव है, लेकिन उपयोग के लिए आसान है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार मंकी पॉक्स एक ऐसा वायरस है जो जानवरों से मनुष्यों में फैलता है, जिसमें चेचक यानी मंकी पॉक्स के समान लक्षण होते हैं, लेकिन चिकित्सीय रूप से कम गंभीर होते हैं। 14 जुलाई को केरल के कोलम जिले ने देश में मंकी पॉक्स के पहले मामले की घोषणा की थी। लास्ट क्वेश्चन देख लो आज के सेशन के लिए। राष्ट्रीय विज्ञान फिल्म महोत्सव का बारहवां संस्करण किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? इसका करेक्ट आंसर है भोपाल। डिटेल्स देख लो। तो राष्ट्रीय विज्ञान फिल्म महोत्सव का बारहवां संस्करण 22 से 26 अगस्त तक भोपाल के रविंद्र भवन सभागार में आयोजित किया जाएगा। यह पहली बार है कि राष्ट्रीय विज्ञान फिल्म महोत्सव मध्य प्रदेश में हो रहा है। यह महोत्सव विज्ञान, प्रौद्योगिकी और पर्यावरण पर फिल्मों को प्रोत्साहित करने और बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। इस वर्ष 246 फिल्मों में से 71 को फिल्म समारोह में स्क्रीनिंग के लिए चुना गया है। क्विकली बात कर लेते हैं आज के सेशन की समरी की। तो सोफिया बुल्गारिया में आयोजित अंडर 20 वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में गोल्ड हासिल करने वाली पहली इंडियन वुमेन बनी है अंतिम पंघाल। ट्राइबल यूथ में स्किल डेवलपमेंट प्रमोट करने के लिए ग्रामीण उद्यमी प्रोजेक्ट का सेकेंड फेज लॉन्च किया गया। वर्ल्ड सीनियर सिटीजन्स डे 21 अगस्त को मनाया जाता है। India's economy from Nehru to Modi a brief history book Pulapre Balakrishnan ने लिखी है। बिहार के मिथिला मखाने को जीआई टैग दिया गया। झारखंड और असम के गवर्नर रहे सैयद सिब्ते रजी का निधन हो गया।
Board of trustees of Bill and Melinda Gates Foundation में इंडियन आशीष धवन को अपॉइंट किया गया है। फार्मर्स को सीड्स की डिस्ट्रीब्यूशन के लिए ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी झारखंड में लॉन्च की गई है। मंकी पॉक्स के लिए इंडिया का पहला indigenous RTPCR kit Trans Asia Biomedicals ने डेवलप किया है। और नेशनल साइंस फ़िल्म फेस्टिवल का बारहवां एडिशन भोपाल में आयोजित किया जा रहा है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस जनवरी 2023 में किस शहर में आयोजित किया जाएगा? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, पैरालंपिक चैंपियन योगेश कथुनिया किस खेल से जुड़े हैं? दोनों क्वेश्चंस हमारे प्रीवियस सेशन से हैं, इनके आंसर नहीं आएगा तो उनको चेक कर लेना। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much, I see you in my next session.